पर कुछ लोग अजे हैं भी हुंदे ने कि चाहे उना कुल काखवी ना हुवे, चाहे उना दा शरीर जवाब देदवे, पर उना दी हिम्मत चडिया उकादे टूटदी नी है सेक्टर चपी, पंचकुला, बिजली दिखंबे उपर काम कर रहा था तो तभी किसी ने स्ट्रेट लैड जो रात को छे वजेवान होती है, तो दूपार को ग्यारा वजेवान करती है, तो जिससे मुझे करंटर लगा मैं उस वक्त सोच ने पाया, भी अब क्या होगा, कैसे करूँगा, मैं अब तो मेरी पूरी जिंद की बैट बे रहेगी, बैट पे रहूंगा, मैं कुछ करने फिरने के लाएक है नहीं हूँ, और लोग मुझे देखना थे थे, तो मैं उनके सामने भी नहीं आता था मुझे अब तक मुझे बागदा कोई भी रेग्लर थे, अब तक मुझे कोई पूछने b भी नहीं, मैं कैसे Ven पर बंदे दीज जंदगी देविच चंगा या फिर माड़ा दौर कदे भी आसागदाय है, इसना किसे नूँ नहीं पता हुंदाय है. पर कदी कदाई साधी जंदगी दे विच कुछ अजीहा पाना वापर जानदा है ते इंसान चड़ा है ओ हिम्मत ही हार पहनदा है पर कुछ लोग अजे है वी हुंदे ने कि चाहे उना कुल काखवी ना हुए चाहे उना दा शरीर जवाब दे दवे पर उना दी हिम्मत जड़िया ओ कादे टुट दी नहीं है ते ओ ऐसे हिम्मत दे चल दिया दुनिया दे विच मिसाल बन दे आज असी एक सक्षियत दिनाल त दे विच माडा हो जवे ता उस तो बाद भी अपनी जिंदगी जिनी नहीं चड़नी हिम्मत करनी नहीं चड़नी ते मैनत करनी नहीं चड़नी ते ओसे ज़स्ट भी दिनाल उठना है तो उसे जुड़ चो क्यों लिविंग इंडिया टीवी दिनाल मैहा गरिमा गालबात अ जिना दे जो लट्ता काम नहीं कर दियां, पर होंसला एंनक है, अपने परिवार दा गुजारा कर देने, बड़िया वदिया तरीके देनल मैनत कर देने, ते आज समाज दे विच एक मिसाल बने ने, ते स्वागत कर दिया, टेक चन जी दा, बहुत बहुत स्वागत है लिविं काम कर रहा था, तो मैं ओन डूटे करते हुए, सेक्टर चपबी, पंचकुला, बिजली दिखंबे पे उपर काम कर रहा था, तो तभी किसी ने स्ट्रीट लेड़ जो रात को छे बज़ेवान होती है, तो जिससे मुझे करंट लगा और मैं उपर से नीचे गिरा, जिससे मे परी और मुझे उसी वक्त, और जिस्टे व फंट्रीट च भी कर रह था तो, उसके बाद उन्हों कहा कि इसका स्पाहिन का उप्रेसन और हेना है, उन्हों ने बोला कि इसाइद को उप्रे में बाद चलना पिरना इसका नहीं हो सकता. वोष समें? मेर चोड लगने कि एक यह अफ्ते तक कमैं भी हो शी रहा तो मेरा वे बटो मेरा ओपरेस्ट आचुका था तो ओपरेस्टन के तीन दीन बाद हो समे आया और हो समे आता ही मुझे पता कि मेरे टांगों में संसेशन और मुवमेंट नहीं है तो एकदम से मैं हतास हुआ और मुझे बहुत बुरा लगा ते उस टाइम दे एकदम ते क्या है कि होन मैं परिवार की में चला मांगा मेरी जिंदगी पूरान तौरते बदल गई है यह सब मैं उस वक्त सोच नहीं पाया क्या होगा कैसे करूँगा मैं अब तो मेरी पूरी जिंदगी बैट पर ही रहेगी बैट पर ही रहुँगा मैं कुछ करने फिर नि면 के लाएक नहीं हूं और और लोग मुझे देखनाते थे, तो मैं उनके सामने भी नहीं आता था, मुझे नर्वस मैसूस करता था, उनके सामने आत तो भी कैसे बात करूँगा, क्या करूँगा अब मैं। फिर उस ताइम समाज दा, परिवार दा, बच्चें दा भी ख्याल आया होना कि मैं बच्चे पालने के में हैं, लोग मेरे बारे किस तरीके नल सोचनगे या फिर मेरे माता-पिता की खैनगे? यह सोचा था, मैंने और इसी सोच में मैंने साड़े चार साल गुजार दिये, घर पे, बेट पे, तो फिर उसके बाद मुझे मेरे एक दोस्त, जो पंचकुला मेहराजपाल जी, उन से कॉंटेक्ट हुआ, एक गुरूप के जरिये, जो स्पाइन गोड इंजिरी का गुरू मैं पे बात की वहां से, एडमीन से माँ बात की, तो महाँ पे मेरा कुछ ढ़ी तीन मेने बाद नंबर लगा वहाँ पे, और मैं ऐसे जाब इन सकता था क्योंकि वहां के कोश्ट जाता थी, कितने कीमत थी? मतलब कि उन्होंने आपको गाइड करना था कि मोटिवेट करने के लिए? मतलब की की तीन साठीन मेने की ट्रेनिंग है जो फ्री में देंगे तो मैं उनके पास गया तो उन्होंने इसे रखा कि जैसे मुझे जैसे मुझे अपने घर पी रहा हूं मुझे महसूद उन्हां कि मैं की की सखाया है की की दश्या है गाभ? उनने मुझे बार गुमाया, मार्केट में ले जाया गया मुझे वहाँ पे किरिकेट स्टेडिम में भी ले जाया गया मुझे और थेटर बगेरा में भी और मुझे लोगों के बीच में बैठ के बात करते थे जो वहाँ के फीजियो थेरपिस्ट थे नर्सिंग स्टाफ थे ज जो बहुत अच्छी तरह मोटिवेट करते थे ते मैं इत्थ ही आना सिगा कि मोटिवेट किस तरीके ना जिमें तुसी सब नदसे आगी साधे चार साल तुसी सिरफ एक बैड़ ते ही गुजार देते है ना तो उस तो बाद तुसी हिम्मद करके थोड़े दोस्ते जरी हो खेड़े थे खेड़े थे एक महा ती एक गरदन दा निच लए इसा अंजली नाम देख लड़की जी महां उना दाल गरदन दा निच दा परलाई थे तो वो भी बोश्या प्लियर सी तो आभी उनोंने गोल्ड मेटल आहे हो गोल्ड मेटल तो उनसे बात करते थे उनको करना चाहिए मुझे अपनी जिन्दगी जीनी चाहिए अपनी प्रिवार का पालन पॉसन करना चाहिए करना चाहिए तो अभी मेरे पास एक लड़का है वो अभी आठ सालका है तो उसको उसकी विपड़ाई लिखाई करने के बारे में सोचा अभी अब क्या करूं क्या करूं तो महाँ पे मैडम से मैंने बात की कि अब मैं ट्रेनिंग तो मेरी पूरी होगी इंडिपेंटर में हो हुझा केला रह सकता हूं तो आप मुझे कुछ बार जाने के लिए कश आदन बगरा यह कुछ जोब गरा मैं कर चाहता हूं उन्होंने मेरी मुझे एक टेकल दोआया है ए एंवी टेकल शार अटेजो अटा ए और हूंनों मेरा मेरा को से कुण्ठक्ट ग्राई है तो में मैं अब काम कर रहा हूं जो मेरी अच्छी इंकम है, मैं अच्छा कमा लेता हूं, अपनी गर परिवार का प्राण पहुंस अच्छे से कर रहा हूं. जो कैस लग दिया है कि बैढते सिर्फ एही सोच के बैठे रहे हैं कि शायद लोग मैंनू की कैन के ता उस तो बाद संस्थाने इना दे मदद कीती ता थो उन्हों दिखा वी साग दिया कि आहां चड़ी है वीलचीर जड़ी की आहां जमेटो इना पिछे लगाया हूए है इस मैटो दे थ्रू एहें डिलिवरी कर दे इस बॉक्स दे थ्रू ते आ ऐसे वीलचीर दे उत्ते सारे कामकार कर दे ने तो उस तो बाद जड़ी आहां गड़ी है आथो नो दिखा सकते हैं मैं अपने कैमरा पर से नो कहूंगी दिखावे ते आ गड़ी जड़ी है इस वीलच दे ने कार दे विच पर एक मिसाल है कि एना कुछ होन तो वाद वी एव यक्ति जड़ा है अपने पैराते खड़ा होया है इस सोचनल कि मैं कुछ करना है अपने परिवार नो पालना वी है जब आसी गालबात कीती है कि तुसी किया कि काम करना शुरू कर देता लोग का दे अब कैसे कर रहा है और अब तुगा अब जा रहा है कि आपके घर पे वाइफ है जो ऑकेली रहेगी बच्चा कैसे रहेगा तो यह सब सुनने को मिलता है तो मैंने तो जोजा कि आप बहर तो जाना या काम तो करना या गर कासे पालन पोशनों गर परिवार का तो इसके निकलना पड़ेगा और मैं ओन डूटी था दब मेरा चोट लगी थी तो मैंने विजली विपाग ते और अपनी कंपनी दे केस भी डाला था जिसका नेतिजाब तक नहीं हुआ पांच साल हो गए ते जो थोड़े नल इपाना वापरिया जो तो नो करेंट लग गया की उस अब तक मुझे कोई पूछने भी नए मैं कैसे रह रहा हूं अब मेरा हाल क्या है मुझे अब तक किसी का मिलना तो बोट दूर की बाता है किसी का फोन तक निया आवी तक पांच साल हो गया और फिर मैंने बिजली विपागते और कंपनी दे केस डाला वा तो उस उस केस दे मैरा तो यहां जो मेरी मुझे कुछ जूरत होती है पैसों की जूरूरत होती है आर्थिक साहता वो करते हैं थोड़ा बहुत करते हैं कि तुसी दस्या हैगा, जब तुसी शुर्वाद किती है लो काया, ताले में अजने भी शुरु हुन्दे है, क्योंकि एक थोड़े ले बहुत नमी शुर्वाद से करो निकल ना, वही एक हाथ से तो निकलन तो बाद, किनना को अखा पैला दिन थोड़ निकली आएगा, जस अन्तुसी हे लिपनेग काम काना शुरू की तव फुरू में तो मुझे बहुत अख़ लगा की मैं कैसे बाहार राव करूँगा तॉ मोचे देख अब कैसे करेगा ये मुझे देखते दे बहु कुछ हो जाए कौंड देख़ा बहार इसको कैसे करेगा तो मेरे अंदर मेरे मन म में हिम्मती कि मैं कर लूँगा, मैं बहार निकल जाओं तो मैं खुद इंडिपेंट हो चुका हूं, मैं खुद कुछ ना कुछ करके दिखाऊंगा कि इस द परिवार साथ सब्सक्तु जादा महिने रख़गा यए क्योंकि पाना वा पर जानतु वाद जो परिवार है थो अनू से पोर्ट भी का दा की ते कोई तान नहां मेंना भी मार देंद। पतनी ही थे किनक स्पोर्ट रहाए पटणी हम्रा बहुत स्पोर्ट रहा है हू मेरे साथ उनादा भी मुझे बहुत सपोर्ट रहा है अभी घर परिवार में पापपा और मेरी पतनी यह जो घर पर रहते हैं और उनकी वज़ा से ही मैं अब अकेला यहां पर रहता हूं है साथ रहां कि परिवार्दी हिम्मत थो नो इस कदर तक लेकर यह थी तक कि तुसी मैनत करके काम कर रहे हैं उन्होंने बेजा कि कुछ करो जो कुछ उन्होंने मनानी किया जो कुछ आप करना चाहते हो आप करो आप करना चाहते हो जो आप करो जो आप करो जो आप कमान करे कर पर शही तरीके से थोड़ा करना पर अपना संधाल के काम कारना कधी अधगता हुए है की डी मोटिवेट हो उकरी किसमत नू कोस्या हो वे कि मेंना किसमत ने की कुछ कर देता है हाई राबतुचंगा नहीं किता मेरे नाड़ कभी कभी आता है मनमें भी ऐसा हो गया मेरे साथ बी लोगो चलते हुए दिखता हूं, पिल्टा एसे चलता था आप लोग। कईव भरस होता है कि मैं डेलिवर करने जाता हूं तो लोग, सेकने फ्रॉर थे पोर्थ फिलोर थे, या उपर लोग, ओर ऊडर मंग बाते हैं कि वोपर देगे जाओ, पर जबय सरर्वार का में तो पोट कि थरूं के तो लोरौ ऑप्र संथा करनों किन्युटियों जबूताइमखने translation नियुकुं है ख्रभषा फिरम क किया है तुम क्यान शुरु कि इस फूर टام dough here कर दो किसी बात भी करता था लेकिन अब सब्सक्राइब सेङुआ के बाद मुझे ऐसा होता है कि मैं घर में रहूं इना मैं लोगों से बात करूं घूलो भूम फिर हूं ऐसा ही है ते इस तो लावा जिकर गालबा कीती जावे कि समाज तो सपोर्ट मिलिया कि ताने में नहीं मिलिया है? समाज तो ताने में नहीं मिलिया है रिष्टेदार सपोर्ट कर दे है कि ओवी ताने ही? करेंगें एक इसे न सब्सक्राइब करेंगें पर मैं चाहता हूं कि मुझे किसी से किसी कुन रखा करेंगें युदा आपने अपने घर का परिवार का अब पूस्ट हुद करूं तो में की कह सागदे नैंक बच्चे देल लाई उदा पिता जो है सुपर हीरो होंड़ा कि थोड़े बैटा थो नुअनो मान दा कि मेरे था पापा ही सुपर हीरो है था यह वह हुआ बार्टाइक पुछे यह पोड़ा पुछे आगा तो कि डैडि था तुर्दे कियो निया आ इस कारन, वह नहीं पूश्ता. अच्छी कर गालबात कीती जावे, तूसी पूरा दिन ऐसे वीलचेर दे रहनों या फिर मतलब थोड़ा बहुत वी तूरके देग तूरपान देओ? नहीं, सारा दिन इसी वीलचेर दे रहता हम है तो वाश्रूम गएरा जाना हो वे उच्छल किसे ली मदद लेनी पहन दिया है? नहीं, जी वाश्रूम देविच मदद लेनी पहन दिया है? इसी चीज दी टेनिक दिती सी उनाने चंडीगर भी सीफट होना है, कमोड़ सीट थे, बैटे थे किस तरह सीफट होना है या नीचे गिर जाओ, तो नीचे से कैसे, अग कहीं बार ऐस होता है कि आपकी स्पोर्ट के लिए कोई नहीं होता घर में, बाहर नहीं होता तो आप नीचे से कैसे वीलचेर पे सिफ्टों, कैसे उठना है, आपको बैठना है, वो सब सिखाया जाता है महाँ पे. तो आज मान महसूस होनदा है तुसी सुसाइटी दे ले बहुत बड़ी एक प्रेहना दा सुरोत हो? हाँ जी होता है, अगर मैं चन्डिकड से पहन रहे हैं नहीं जाता तो साइद मैं आज ये नहीं कर पाता. हाँ जी होता है, तो आज मैं चन्डिकड से ले बहुत बड़ी प्रेहना दा सुरोत है, जिते की आम तौरते हैं असी पंजाब दे विच भी वेक दे पिंडा दे विच वधिया पड़े लिखे, कुडिया मुंडे होंदे पर फेर भी वेलर दी तरह बैठे रहें दे हैं पर यह ओ इस सक्ष है, जिसने हिम्मत नहीं हारी, चाहे जिन्दगी ने तक का जिन्ना मर्जी किता होवे, अपने मैनत, अपने जजबे दे नाल आज काम कार रहा है, परिवार दा पालन पोशन कार रहा है, ता मैं असी विएना दे जजबे नो सलाम कर दियां, होर इसी तरीके जबे दियां, होर जडिया स्टोरी, मोटिवेशनल स्टोरीस देखां देले तुसी जडे रो, Living India TV देनाल, मैंनो दिया इजाजस तानवाद